तो बच्चों cbse की तरफ से नया अपडेट है, आपके टर्म वन का रिजल्ट आ चुका है। अब टर्म वन के रिजल्ट से बहुत से स्टूडेंट सेटिस्फाई नहीं है, जो सेटिस्फाई हैं उनको कॉन्ग्रेचुलेशन, जितना आपने सोचा था उससे अच्छे marks आए या उतने marks आए तो आप सभी को बहुत बहुत बधाई। लेकिन बहुत से स्टूडेंट परेशान हैं कि जितना उन्होंने सोचा था उससे थोड़ा सा marks कम रह गए। हालांकि एमसीक्यू एग्जाम था तो चांसेस बहुत कम है कि गड़बड़ हो आपके एग्ज़ाम के लेके, लेकिन फिर भी अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए अगर आपको, आप चाहते हैं कि हाँ आपके marks की वेरिफिकेशन दोबारा हो, आपका रिजल्ट एक बार फिर से चेक किया जाए, तो cbse ने उसका पूरा प्रोसेस बता दिया है कि आपको किस तरीके से चेक करना है। आपको अपने स्कूल पर एक एप्लीकेशन देनी है, स्कूल को अपनी जो डिस्प्यूट है या जिस subject का आप एग्ज़ाम चेक करवाना चाहते हैं उसको आप स्कूल में अपने बता सकते हैं जाके, और स्कूल जो है वो उस प्रोसेस को आगे पूरा फॉलो करेगा। तो ये सारी बातें एक सर्कुलर के थ्रू cbse ने समझाई है। वो मैं पूरा का पूरा सर्कुलर आपको एज इट इज़ दिखा रहा हूँ, उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, उसके अलावा और क्या-क्या चीज़ें हैं। सिर्फ ये नहीं है कि आपका रिजल्ट रिजल्ट के बारे में बताया, काफ़ी सारी चीज़ें term 2 को लेकर बताई हैं। तो वो सारी चीज़ें मैं सर्कुलर में एक एक पॉइंट करके आपको समझाता हूँ। तो आइए चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर। उससे पहले एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि अगर वीडियो पहले ही कर दो यार इससे, तो उस पर चलने से पहले एक बात और कहना चाहूँगा कि Gaur Classes पर बहुत जल्दी हम CUCET का सिलेबस भी स्टार्ट करने वाले हैं। अप्लाइड mathematics का सिलेबस ऑलरेडी चल रहा है। तो आप अगर चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं करा है, आप पहली बार चैनल पर आए हैं और चैनल का पूरा पूरा लाभ उठाना चाहते हैं, पूरा पूरा चाहते हैं कि भाई जो भी हम चैनल पे अपलोड करें वो आप तक तुरंत पहुँचे, तो उसके लिए बस आपको कुछ नहीं करना, एक आपको जाके जो एक बेल बटन होता है उस बेल बटन पर आपको क्लिक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को प्रेस करके रखना है, ताकि जो भी नई अपडेट्स, जो भी रेगुलर अपडेट्स आपको आती रहेंगी अब CUCET की या cbse की, वो मैं तुरंत आप तक पहुंचा सकूं और कोई भी अपडेट आपकी मिस बिल्कुल भी ना हो। तो चलिए अपने चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर।
तो चलिए हम चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो सबसे जाके हम सबसे पहले जाके हम गूगल पे सर्च करेंगे C B S E dot N I C dot in. Circular मैं आपको डायरेक्टली इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आपको ये ध्यान रहे कि आपको हमेशा अपनी ऑफिशियल वेबसाइट जो है cbse की उस पर चेक करना है कि क्या सर्कुलर अभी सर्कुलेट हो रहा है, वो जेन्युइन है या नहीं है। तो हम यहाँ पर सर्च बार में जाके लिखेंगे cbse, तो इस पर क्लिक किया तो आपके सामने जो cbse का पेज है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो cbse का पेज आपके पास खुल जाएगा और इसमें आपको जाना है मेन वेबसाइट पर। जो भी लेटेस्ट सर्कुलर हैं वो आपको यहाँ पर विजिबल होते हैं। तो इस मेन वेबसाइट पर जाएंगे तो थोड़ा सा आप नीचे स्क्रॉल करेंगे, पेज आपके सामने खुल गया है। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पर latest at the rate CBSE नाम से यहाँ पर ये दिखेगा और circular regarding the performance of the student of class twelfth in the term 2 exam 19/3/2022, यानी 19 तारीख को ये सर्कुलर इशू हुआ था जिस दिन आपका रिजल्ट इशू हुआ था। तो ये आपके पास सर्कुलर है, ये कम्प्लीटली जाके आप वेबसाइट पे जाके पढ़ सकते हैं, इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ये कंप्लीट सिलेबस है। मैं आपको इसके जो मेन मेन पॉइंट्स है वो बताता हूँ कि आपको यहाँ पर क्या करना है। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है तो मैं सीधा आपको वहाँ पर लेके चलता हूँ। तो ये हमारे पास तो ये था class twelfth performance term one के नाम से। तो यहाँ पर आप देख रहे हो आपके सामने ये पेज खुलेगा जिसमें हमें ये सर्कुलर मिल गया पूरा। तो इसको स्टार्टिंग से देखते हैं कि क्या-क्या सर्कुलर के अंदर है। तो देखिए सबसे पहले तो आप देखें ये जो सर्कुलर है इसकी डेट आपको यहाँ दिखाई दे रही है nineteen three twenty twenty two, latest circular है बिल्कुल ठीक है। स्टार्टिंग में थोड़ा बहुत cbse ने बताया कि जो पीछे के सर्कुलर्स थे उसको ध्यान में रखते हुए ये सब चीज़ आप पढ़ लेना। वैसे मेन मेन पॉइंट यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ। तो उसके बाद आप जाएंगे तो आपके पास थर्ड पॉइंट पर आप आओ सबसे पहले, ठीक है। बाकी के दो पॉइंट आप रीड कर लेना, कुछ खास ज़्यादा नहीं, ऐसे नहीं है। यहाँ पर जो थर्ड पॉइंट है उसमें कह रहा है to address the differences in the difficulty level in the difficulty level between set of questions paper in term 1 examination like Spanish etc. or difficulty in some particular set, state or region, needful action will be taken at the time of preparation of the final result after term 2 examination. यानी अगर किसी, अ, सेट में कुछ डिस्प्यूट था, आपको ऐसा लगता है कि भाई ये सेट मुश्किल था, ये सेट आसान था, ये सब चीज़ें cbse की नॉलेज में है, तो इन सबको लेकिन कंसिडर किया जाएगा टर्म 2 की जब फाइनल रिजल्ट बनेगा term 2 के एग्जाम के बाद, तब इन सब चीज़ों को कंसिडर किया जाएगा और उसमें क्या पॉलिसी यूज़ की जाएगी ये उसी समय cbse क्लियर करेगा। फोर्थ पॉइंट में कहता है कि अगर किसी स्टूडेंट ने कोई एग्ज़ाम मिस कर दिया है ड्यू टू कोविड या फिर वो नेशनल इंटरनेशनल स्पोर्ट्स में या ओलंपियाड्स में या इस तरह की किसी परफॉर्मेंस की वजह से टर्म 1 एग्जामिनेशन नहीं दे पाया है, तो जो term 2 की परफॉर्मेंस है उसके हिसाब से ही उसको एनालाइज किया जाएगा और उसका रिजल्ट दिया जाएगा, ठीक है। फिफ्थ और सिक्स्थ कुछ ऐसे कोई खास पॉइंट है नहीं, इसमें यही बता रहा है आपको कि आपकी जो मार्कशीट है वो आपको term 2 के एग्ज़ाम के बाद मिलेगी, अभी कोई मार्कशीट आपको नहीं मिलेगी।
उसके बाद आते हैं हम सेवन्थ नंबर पॉइंट पर। तो इस सेवन्थ पॉइंट में कहता है the weightage of the term one and the term two, the weightage of term one and term two will be decided at the time of declaration of the term 2 result and accordingly the final performance will be calculated. अभी तक हमारे पास जो सीन है उस सीन में, अ, टर्म वन फिफ्टी परसेंट है, टर्म टू फिफ्टी परसेंट है, लेकिन आगे अभी सिचुएशन का कुछ नहीं पता। जैसे भी सिचुएशन नॉर्मल है, अगर ऐसे नॉर्मल रहता है, रहता है तो मे बी फिफ्टी फिफ्टी ही रहेगा, कुछ चेंजेस नहीं होगा। लेकिन अगर कुछ और सर्कमस्टांसेस होते हैं तो टर्म टू की जो वेटेज है उसके अकॉर्डिंग कम ज़्यादा हो सकती है, डिपेंड करेगा। इसलिए cbse ने अभी इसको क्लियर नहीं कराया कि कितना टर्म टू का वेटेज होगा। उसके बाद फिर हम चलते हैं हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है, अगर आपके पास आपकी कंपार्टमेंट आती है, होपफुली आप में से किसी की कंपार्टमेंट नहीं आएगी, अगर कंपार्टमेंट आती है तो जो सिलेबस टर्म टू का है उसके अकॉर्डिंग ही आपका कंपार्टमेंट का एग्जाम होगा। उसके बाद हम चलते हैं आगे पॉइंट नंबर ट्वेल्व पर। In all cases wherever problem have been reported in the question paper or marking schemes, due care has been taken by the board and the performance of the student has been calculated or recalculated by the board taking into account the revised answer key wherever applicable or awarded marks for dropped questions in a suitable manner keeping in mind the academic interest of the student. यानी जो भी डिस्प्यूट्स थे उसको रिलेटेड जो भी फाइनल डिसीजन होगा उसको cbse ध्यान में रखेगी और उसके बाद ही वो फाइनल रिजल्ट अनाउंस करेगी। पॉइंट नंबर फोर्टीन पे आते हैं जो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है अभी के सिनेरियो में। Online dispute redressal mechanism for the term one examination is made available with immediate effect. Student can send the dispute to their school and school can send the combined dispute to the cbse online. Dispute redressal mechanism faculty facility will be available till 31st March 2022. यानी अगर आपके टर्म वन के marks से आप लोग सेटिस्फाई नहीं हैं, आप चाहते हैं कि आपके marks दोबारा रिकैलकुलेट हों, रीवैल्यूएट हों, तो उसके लिए आप अपने स्कूल में बता सकते हैं और स्कूल जो है जितने भी डिस्प्यूट्स होंगे उनको cbse को फॉरवर्ड करेगा। और cbse उसके बाद एक चीज़ और कहती है, however disputes will be decided along with the verification schedule after the declaration, after the declaration of the term 2 result.
यानी जब टर्म टू का रिजल्ट होगा तभी इसके बारे में जो फाइनल होगा वो आपको तभी पता चलेगा। हाँ, अपनी कंप्लेंट भेज सकते हैं और आपकी कंप्लेंट आपको स्कूल को देनी है, स्कूल आपकी कंप्लेंट को आगे cbse को फॉरवर्ड करेगा और उसका जो भी रिजल्ट होगा वो आपको टर्म टू के एग्जामिनेशन के बाद पता चलेगा। लेकिन अगर किसी को कोई रीचेकिंग करानी है, रीवैल्यूएशन कराना है, तो ये डेट को ध्यान में रखें, थर्टी फर्स्ट मार्च। इससे पहले पहले आपको अपनी कंप्लेंट अपने स्कूल को रजिस्टर करानी होगी। तो ये सब इन्फॉर्मेशन थी जो सर्कुलर के थ्रू मैंने आपको प्रोवाइड करी। इस तरह की और भी लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहेंगी, चाहे वो सी यू सी टी के रिगार्डिंग हो या cbse exam के रिगार्डिंग हो। तो चैनल के साथ बने रहिए, चैनल के साथ सपोर्ट बनाए रखिए, जितना ज़्यादा हो सकता है शेयर कीजिए वीडियोस को, चैनल को, और Gaur Classes का जो एक्सपेंशन है उसमें अपना कंट्रीब्यूशन करने की कोशिश करें, अपना अपना सहयोग करने की कोशिश करें। जितना Gaur Classes की कम्युनिटी बढ़ेगी उतना मुझे मोटिवेशन मिलेगा और मैं आपके लिए कोशिश करूंगा और बेटर से बेटर कंटेंट प्रोवाइड करने की। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks to all of you.